नमस्ते, मैं हूँ thathpara Ahoratra. मैंने पक्षी राजा के बारे में सुना ज़रूर था, लेकिन उन्हें असलियत में देख भी लिया। इस सुंदर अनुभव को आप सभी के साथ बांटना चाहती हूँ और इसीलिए ये वीडियो आज डाल रही हूँ। कर्नाटक में बसे हुए इस पक्षी प्रेमी का नाम है मुन्ना। इनके और पक्षियों के बीच इतना प्रेम और भरोसा है कि ये हर सुबह और शाम इन पक्षियों को खुला छोड़ देते हैं और आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि कुछ घंटे उड़ने के बाद ये सारे पक्षी खुद वापस लौट आते हैं। अपने 12 साल के अनुभव से मुन्ना ने हमें बताया कि ओवल आकार के अंडे फीमेल कबूतर के होते हैं और राउंड एज के अंडे मेल कबूतर के होते हैं। बड़े कबूतरों में मेल और फीमेल कैसे परखना है अब वो जानेंगे। फीमेल्स का नेक पोर्शन पतला होता है और उनके नाक और सर का पोर्शन भी काफ़ी कम होता है। उनके पूंछ के पास हड्डी भी नहीं होती है जो मेल्स में पाई जाती है। मेल्स का नेक पोर्शन काफ़ी बड़ा होता है, जिसके वजह से उनके आवाज़ में भी काफ़ी अंतर आता है। इनके पूंछ के पास एक हड्डी भी पाया जाता है। इस अंडे पर हल्का सा दरार दिखने का मतलब है कि कुछ ही दिनों में इसमें से कबूतर का बच्चा बाहर आएगा। अपने अंडे से बाहर आने पर ये ठीक ऐसा दिखेगा। इससे अंडे से बाहर आए हुए 15 दिन हो गए हैं और इसे 10 दिन हो गए हैं। इस कबूतर को अंडे से बाहर आए हुए अब एक महीना हो गया है। अब हम मुन्ना के पास मौजूद अलग-अलग किस्म के कबूतर के नाम जानेंगे। इसे वाइट तामराल कहते हैं और ये है रोशन। इसे वाइट बुरी कहते हैं, जिसके 600 साल के वंशज है। इसे धुमा कहते हैं। इसे तामराल के नाम से जाना जाता है। ये है मक्षी। इसे धूमा और साथ में है सुरमी। ये हायरार चीनी है और ये है गेरवा। इन्हें सभी तारा के नाम से जानते हैं। इन्हें तामराल और धूमा रेगदार कहते हैं। इनके आँखों के रिंग्स के हिसाब से इन सब का पेयरिंग किया जाता है।
इन्हें हायरार्चिनी और धूमा कहते हैं। ये है गुलदार और कतंग। इसे गिदा रेगतार कहते हैं, जिसका उम्र अब 11 साल है। इसे सेल्वा कहते हैं, जो सबसे भरोसेमंद पक्षियों में से एक माना जाता है। मुन्ना ने इन्हें इतना अच्छा ट्रेनिंग दिया है कि ये इतने खूबसूरती से हवा में फ्लिप मारते हैं। धन्यवाद। Thathpara Ahoratra.